कभी भी जब भी हमारे जो मेजर salivary glands होते हैं उसमें अगर किसी भी कारण से सूजन हो जाता है तो उसे हम लोग sialadenitis कहते हैं। ये जो लार की ग्रंथियां होती है उसमें सूजन के कई कारण हो सकते हैं। मम्स हो सकता है या फिर sialolithiasis हो सकती है, जिसे कि हम लोग salivary gland का स्टोन बोलते हैं, या फिर कोई लार जो ग्रंथि होती है उसके कोई कैंसर हो सकते हैं, Sjögren's कोई सिंड्रोम हो सकता है। इस तरीके के बहुत सारे ऐसे रीजन हो सकते हैं जो कि sialadenitis को प्रमोट करते हैं, sialadenitis को बढ़ावा देते हैं। तो sialadenitis जो होती है वो काफ़ी दर्दनाक होती है, काफ़ी पेनफुल होता है। तो जब भी इस टाइप का कोई भी केसेस होती है तो हमें तुरंत ही उसका जो treatment है वो लेना चाहिए। अगर आप घर पे बैठ के घरेलू उपाय में रहेंगे तो हो सकता है कि कोई बड़ी मेजर प्रॉब्लम हो सकती है। इस वीडियो में यही sialadenitis के बारे में डिटेल्स में बताई हूँ। अगर आपके मन में कोई भी क्वेश्चन हो तो आप ज़रूर कमेंट कीजिएगा, बहुत जल्द उसका आंसर करेंगे। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आपकी डॉक्टर ज्योति पांडे। आप सब जानते हैं कि हमारे जो मुख होता है उसमें बहुत सारे salivary glands जो होती हैं वो होती हैं। उसमें से कुछ मेजर salivary glands होती हैं, कुछ माइनर salivary glands होती हैं। जो माइनर और मेजर salivary glands होती हैं उसका मुख्य काम यही होता है कि लार का जो बहाव होता है वह हमारे मुंह में होते रहे, जिससे कि हमारा मुंह जो है वो नम बना रहे, जिससे कि हमारे मुंह में किसी भी तरह का कोई इन्फेक्शन ना हो। लेकिन जो हमारे मुख्य तीन तरह के salivary glands होती हैं, जो कि parotid gland होती है जो कि इस एरिया में होती है, एक होती है submandibular salivary glands जो कि यहाँ वाले पार्ट्स में होती है, और एक होती है लिंगुअल ग्लैंड्स जो कि जीभ के जस्ट नीचे जो होती है वो वहाँ पे पाई जाती है। ये तीनों salivary gland जो होती हैं वो दोनों तरफ होती है, मतलब एक एक के पेयर में ये पाई जाती हैं। यही जो मेजर salivary glands होती है इसमें किसी भी कारणवश अगर कोई इन्फ्लामेशन हो जाती है, swelling हो जाती है, कोई सूजन हो जाती है, तो इसे ही हम लोग sialadenitis कहते हैं। ये salivary glands में अगर कोई भी कारण से swelling हुआ है तो उसके कई रीजन हो सकते हैं। जैसे कि पहला जो रीज़न होता है वो होता है बैक्टीरियल रीज़न, मतलब कि अगर आपका ओरल कैविटी अगर गंदा है, मुंह में बहुत सारे प्लाक और कैलकुलस का फॉर्मेशन अगर हुआ है, तो ये जो डक्ट की ओपनिंग होती है उसी के माध्यम से वो बैक्टीरिया जो है वो आपके अंदर ग्लैंड की तरफ जा सकते हैं और वहाँ पे जो है वो इन्फेक्शन कॉज कर सकते हैं, जिसकी वजह से sialadenitis हो सकता है। दूसरा रीज़न ये हो सकता है वायरल इन्फेक्शन, कुछ ऐसा एटमॉस्फेयर चेंजेस हो रहे होंगे, कोई वायरल इन्फेक्शन जो है वो आपके डक्ट के अंदर इंसर्ट कर गया है और वहाँ पे जो है इन्फेक्शन कॉज कर सकता है। या फिर कोई autoimmune disease है उसकी वजह से जो है वो हमारे sialadenitis जो है वो हो सकती है। तो sialadenitis जब भी कभी भी होता है तो आपको बहुत सारे प्रॉब्लम फेस करने पड़ सकते हैं, जैसे कि बहुत तेज़ जो है वो ठंडा दे करके बुखार का आ जाना, या फिर बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन जो है वो इतना ज़्यादा इन्फेक्शन कॉज कर सकता है कि वहाँ से आपके मुंह में जो है वो पस डिस्चार्ज होने लगेगा। आपको आपके ऊपर के जो 6 नंबर के जो दांत होते हैं, मतलब आप अपने जब गाल को, चिक को हटाते हैं तो वहाँ पे आपको जो पहला वाला जो मोलर होता है वहाँ पर आपको मवाद आना महसूस हो सकता है, या फिर नीचे वाला जो पहला मोलर होता है वहाँ से मवाद आ सकता है, या जीभ के नीचे वाला जो पार्ट होता है वहाँ पे भी पस आ सकता है। तो जब भी कभी इस टाइप का प्रॉब्लम होता है, अगर इसके जो एक्यूट कंडीशन है, अगर sialadenitis के एक्यूट कंडीशन है तो आपके जो swelling होती है वो आपके मुंह के अंदर दिखाई दे सकती है या फिर दर्द जो है वो हल्का फुल्का हो सकता है। लेकिन जब ये क्रोनिक कंडीशन में हो जाता है तो फिर इस कंडीशन में आपका पस डिस्चार्ज हो सकता है और आपका जो swelling है वो आपके फेस तक दिखाई दे सकता है। तो इसीलिए जब भी कोई sialadenitis का केसेस होता है तो आपको तुरंत ही इसका treatment लेने की आवश्यकता पड़ती है। इसको हम लोग एक छोटे से एग्जाम्पल से समझते हैं कि जैसे कि कहीं पे भी किसी छोटे से तालाब में देखते हैं जहाँ पे पानी के बहाव जो है उसको रोक दिया गया है, तो उस जगह पे जो है वो बहुत सारे हरे हरे शैवाल जो हैं वो जन्म ले लेते हैं, बहुत सारे हरे शैवाल दिखाई देते हैं। सेम उसी तरीके से हमारा जो सलाइवरी ग्लैंड होता है, सलाइवा जो है वो बहुत ज़्यादा मात्रा में सिक्रीट करता है और ये सलाइवरी डक्ट जो होती हैं वो सलाइवा को हमारे मुंह में ले जाने का काम करती हैं। लेकिन अगर कहीं पे भी उस डक्ट में कोई इन्फेक्शन अगर हो जाता है, वो जो पाइप बनी हुई है उसमें अगर कोई इन्फेक्शन हो जाता है तो सलाइवा का बहाव है वो कम होने लगता है, जिसे कि हम लोग सलाइवरी स्टेटस बोलते हैं। तो ये सलाइवरी स्टेटस अगर कहीं एक जगह पे बहाव जो है वो अगर कम होने लगेगा तो वहाँ पे इन्फेक्शन होने के चांसेस जो हैं वो बहुत ज़्यादा सीवियर हो सकते हैं। इसी वजह से ये प्रॉब्लम जो है वो होने लगती है। जब भी कभी सलाइवरी ग्लैंड्स में कोई इन्फेक्शन होता है या फिर sialadenitis की जो प्रॉब्लम होती है तो सलाइवा का जो फ्लो होता है वो बहुत ज़्यादा कम होने लगता है। ये सलाइवा फ्लो कम होने की वजह से आपके मुंह में बहुत सारे जो माइनर प्रॉब्लम है वहाँ से लेकर के मेजर प्रॉब्लम तक हो सकते हैं, जैसे कि आपके कैरीज होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, आपको खाना खाने में बहुत ज़्यादा तकलीफ हो सकती है, pain हो सकता है, आपके मुंह में जो है वो सूखापन बना रहेगा, लार जो है वो काफ़ी गाढ़ा गाढ़ा निकलने लगेगा, जिसके वजह से आपको जो है वो pain महसूस होगा, दर्द महसूस होगा। कोई भी सिट्रस फ्रूट अगर आप देखते हैं, जैसे कि कोई खट्टा चीज़ों को जब आप देखेंगे तो आपका जो सलाइवा है वो बहुत ज़ोर से फ्लो करने की कोशिश करेगा, लेकिन वो फ्लो होने नहीं पाएगा क्योंकि sialadenitis की प्रॉब्लम है। इसी वजह से आपको जो है वो काफ़ी दर्द जो है वो महसूस करना पड़ सकता है। वो दर्द जो है वो काफ़ी सीवियर हो सकता है या प्रिकिंग टाइप का हो सकता है, आपको बहुत ज़्यादा pain महसूस हो सकता है। आप एक्यूट sialadenitis के केस को इग्नोर करते हैं तो इससे और मेजर प्रॉब्लम हो सकती है, क्रोनिक sialadenitis हो सकती है, फिर इसके treatment करने की आवश्यकता पड़ती है। अक्सर जो है वो इस कंडीशन में हम लोग सिम्टोमेटिक treatment करते हैं, कोई बहुत बड़ी मेजर सर्जरी करने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। लेकिन अगर कोई क्रोनिक केसेस होती हैं तो फिर उसमें सर्जरी की भी आवश्यकता हो सकती है। जैसे कि अगर कोई parotid gland में बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन है जिसकी ईडिमा या फिर रेडनेस जो है अगर आपको बाहर से दिखाई दे रही है तो करना पड़ सकता है। या फिर अगर कोई पस डिस्चार्ज वाला केसेस होता है, जैसे कि अगर आपके सबलिंगुअल salivary glands में या फिर आपका सब मैंडिबुलर सलाइवरी ग्लैंड्स से अगर कोई पस डिस्चार्ज होता है तो उसके पस को ड्रेनेज करने का काम किया जाता है। और इसके साथ साथ आपके एंटीबैक्टीरियल मेडिसिन चलाए जाते हैं, एंटीवायरल मेडिसिन भी चलाए जा सकते हैं। तो इस तरीके से salivary gland जो होती है वो हमारे मुंह के अंदर पाए जाने वाला जो लार होती है उसको सिक्रेट करने के लिए एक बहुत बड़ा माध्यम है, मीडियम है। तो इसीलिए ग्लैंड्स में कोई भी इन्फेक्शन को कभी भी इग्नोर नहीं करना है। अगर प्रॉब्लम है तो तुरंत ही अपने डेंटिस्ट के पास जाइए और treatment लीजिए, क्योंकि treatment अगर आप सही समय पे ले लेते हैं तो प्रॉब्लम जो है वो ज़्यादा बढ़ता नहीं है, मेजर नहीं होता है। वरना प्रॉब्लम इतनी ज़्यादा मेजर हो जाती है कि कभी कभी डिफरेंशियल diagnosis, मतलब कभी कभी प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है कि ये मम्स हो चुका है या फिर आपका कोई कैंसरस कंडीशन हो चुका है या कोई Sjögren's syndrome हो चुका है। बहुत सारे लक्षण जो है इसके साथ साथ देखने को मिलने लगते हैं, इसलिए थोड़ी सी प्रॉब्लम जो है वो डिफ़िकल्टी जो है वो आगे चल के आने लगती है। तो इसीलिए बहुत जल्द मिलिए, अपना treatment कराइए और अपने ओरल हाइजीन को का ख्याल रखिए। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए और लोगों के साथ इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा। ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपके साथ हमेशा शेयर करते रहेंगे, लाते रहेंगे नए नए वीडियोज़। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, अपने आसपास के लोग का ध्यान रखिए। Take care, bye bye.